हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे new educational channel Smart Solution Academy पर। सो आज की इस वीडियो में हम tgt मैथमेटिक्स के लिए एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जो कि हमारे लिए चैप्टर 4 होने वाला है यूनिट फर्स्ट का। यहाँ पर डिस्कस करेंगे हम स्पीड ऑफ टाइम और ट्रेन से रिलेटेड वाले कॉन्सेप्ट। आपने सुना होगा समय, दूरी और ट्रेन वाले क्वेश्चन काफी बार रिपीट्स होते हैं, तो उसके सारे टाइप्स और उसके बेसिक नोट्स भी यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। tgt के सैंपल पेपर्स में और लास्ट ईयर पेपर में जो क्वेश्चन हुए वो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आई होप सो वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा यूजफुल रही हो। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को यूज कर लाइक करना ना भूला। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, जिससे कि आने वाले सभी चैप्टर्स के नोट्स आपके पास टाइम टू टाइम पहुंच सकें। थैंक्स। सो आइए गाइस डिस्कस करते हैं। पहले हम डिस्कस करते हैं सारे नोट्स क्या क्या हैं। बेसिक नोट्स भी मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, उनके ही रिलेट्स कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे, फिर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। मैं आपको बता दूं नोट्स है क्या, एक एक करके मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आए। मैं आपको छोटा सा पॉइंट और बता दूं, वीडियो को पॉज कर कर सारे नोट्स एक बार लिख लेना अच्छे से, ताकि हम क्वेश्चंस करें तो बीच में उसकी नीड पड़ेगी तो दोबारा आपको अच्छे से वहाँ देख सकते हैं। पहला नोट क्या है, मैंने हिंदी में मेंशन किया है, इंग्लिश में मैं एक्सप्लेन कर दूंगा है क्या। रे, रेल द्वारा किसी व्यक्ति खंबे अथवा पेड़ को पार करने में लगा समय। जब भी कोई ट्रेन पास होती है, कोई भी एक पीपल्स इस प्लेटफॉर्म पर या कहीं पर भी खड़ा हुआ है, या कोई ट्री है, स्टेबल है, उससे मूव, उसे पास करने में फास्टली ट्रेन जब वहाँ से पास करेगी तो कितना टाइम लगेगा। ऐसे क्वेश्चन काफ़ी बार पूछे जाते हैं। अपनी दूरी पार करने में समय लगे समय, यानी कि जितना टाइम उसे अपनी डिस्टेंस को पार करने में लगेगा उतने ही टाइम उस खंबे या पेड़ को पार करने में लगेगा। पहला नोट्स, ठीक है। सेकंड पॉइंट्स क्या है, सेकंड इसके ऊपर एक क्वेश्चन भी है जो मैंने यहाँ लिखा हुआ है ऑलरेडी, पढ़ सकते हैं। यानी किसी रेल द्वारा किसी व्यक्ति या खंबे को पार करने में लगा समय। क्वेश्चन भी यही है। एक ट्रेन की लंबाई कितनी है, 600 मीटर है, तथा 60 किलोमीटर गति से 36 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से एक खंबे को कितनी देर में पार करेगी। ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, देख लीजिएगा। ये सेम कॉन्सेप्ट है, दोनों आपस में इक्वल होती है। यानी कि अपनी डिस्टेंस, उसकी कितनी लेंथ है, 600 मीटर लंबी ट्रेन है, अपनी 600 मीटर डिस्टेंस को पार करने में जितना समय लगेगा उतना ही टाइम एक खंबे को या एक पेड़ को पार करने में समय लगेगा। इसे चाहे तो फाइंड भी कर लेंगे, लेकिन पहले नोट्स पढ़ लेते हैं। क्या है, एक एम मीटर लंबी ट्रेन है, वही length of the train given है, कितनी एम मीटर है, और किसी वाई मीटर लंबी वस्तु को, वस्तु इन द सेंस क्या क्या हो सकता है, मेरे पास कोई पुल हो सकता है, ब्रिज हो सकता है, कोई भी सुरंग हो सकता है, कोई भी मेरे पास सबवे बोल सकते हैं, प्लेटफॉर्म अथवा अन्य रेल, कोई भी कोई ऐसी चीज़ हो सकती है जिसकी लेंथ क्या है, वाई है, उसको पार करने में कितना समय लगेगा। जब भी ऐसा केस आ जाए कि ट्रेन पुल के अंदर से निकल रही है, लेकिन ट्रेन की भी लेंथ आपको पता है और पुल की भी आपको लेंथ पता है, जिस पुल में से वो पास हो रही है, तो दोनों का ऐड कर देंगे। ये ध्यान रखना है आपको। पुल भी हो सकता है, सुरंग भी हो सकता है, प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं। एक 600 मीटर लंबी एक ट्रेन है, 400 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म कितनी देर में पार करेगी, दोनों को आप ऐड कर देना। इसके ऊपर क्वेश्चन मैं आपको अभी भी आपको कराऊंगा। तो कॉन्सेप्ट क्लियर है ये वाला नोट्स, ये वाला कॉमन और इंपॉर्टेंट भी है। दो रेलों के सापेक्ष गति मीन्स रिलेटिव स्पीड्स यहाँ पूछी जाती है। रिलेटिव किस किस केस में, दो ट्रेन एक साथ चल रही है, या फिर दो ट्रेन अपोजिट उस पर आ रही है प्लेटफॉर्म पे, कितनी देर में एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, रिलेटिव स्पीड। अगर अपोजिट आ रही है तो ध्यान रखना है दोनों को ऐड करना है, दोनों एक ही डायरेक्शन में, देखो ये भी डायरेक्शन एक है, दोनों सेम डायरेक्शन में चल रही है, एक साथ चल रही है, तो हम स्पीड को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। ध्यान रखना है अपोजिट में ऐड करेंगे और सेम डायरेक्शन वाले को सब्ट्रैक्ट करेंगे। नोट्स अच्छे से क्लियर है, मेंशन कर लेना, नोट्स कर लेना, ताकि पेपर के टाइम पे भी रिवाइज करें, चैप्टर क्लियर हो जाए। पहला कॉन्सेप्ट क्या है, एक ट्रेन 400 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जा रही है, एक ट्रेन की स्पीड गिवन है 40 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, and one more train which is moving 30 kilometre per hour in the opposite direction, विपरीत दिशा है, अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही है, ठीक है। तो रिलेटिव स्पीड सापेक्ष गति निकालनी है, अपोजिट है विपरीत, अपोजिट डायरेक्शन, क्या बताया था, दोनों की स्पीड क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। कितना है 40 और 30, कितना हो गया 70। Sir answer is 70, 70 kilometre per hour. Okay, कितना इजी है। मैंने इसके साथ साथ अगर ऐसा लिख लिया, सापेक्ष विपरीत की जगह समांतर आ जाता कि एक ट्रेन और दूसरी दोनों ट्रेन समांतर पटरियों पे चल रही है, एक दूसरे से कितनी देर में क्रॉस करेंगी, रिलेटिव स्पीड क्या होगी। तो समांतर वाले केस में क्या बताया था मैंने, सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो 40 में से 30 माइनस करेंगे कितना आएगा, 10, 10 किलोमीटर पर आवर। इजी है कॉन्सेप्ट, नोट्स क्लियर हो गया ये वाला। इस वाले नोट्स को क्लियर करें, क्या है, एक ट्रेन की लेंथ कितनी है, 600 मीटर, तो ट्रेन की डिस्टेंस कितनी है, 600 मीटर। मैंने बताया था जितनी अपनी डिस्टेंस को कवर कर लेगी वही उसे एक पेड़ को एक खंभे को पार करने में टाइम लगेगा, ठीक है। स्पीड कितनी है, 36 kilometre per hour, 36 kilometre per hour. एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पर और बता दूं मैं आपको, आपने सिस्टम पढ़ा होगा M K S, C G S, F P S, जिसे बोलते हैं मात्रक पद्धति सिस्टम से। यहाँ पर किलोमीटर में और यहाँ पर मीटर में ऐसा नहीं चलेगा। पूरे क्वेश्चंस न्यूमेरिकल की सारी यूनिट किसी एक सिस्टम को फॉलो करनी चाहिए, या तो एम के एस को या सी जी एस को या एफ पी एस को। ये मीटर में तो ये भी मीटर में होना चाहिए था, वो किलोमीटर में तो ये भी किलोमीटर में होना चाहिए था, यानी कि और ये मीटर में है यानी कि एम के एस को फॉलो कर रहा है तो आवर भी सेकंड में होना चाहिए था। तो मैं एक ट्रिक आपको बता देता हूँ कि किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करते हैं। क्यों करते हैं इसका रीज़न भी आपको हम दे देंगे। फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करते हैं मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए। एटीन टू जा थर्टी सिक्स, फाइव टू जा टेन मीटर पर सेकंड। स्पीड कितनी है, टेन मीटर पर सेकंड। स्पीड का फॉर्मूला पढ़ा हमने, यस सर, स्पीड इक्वल में डिस्टेंस अपॉन टाइम और टाइम इक्वल में डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस 600 है, स्पीड 10 है, साठ सेकंड में पार कर लेगी। कितना इजी क्वेश्चन था। पहले जो गिवन था वही, इसे चेंज करने वाला कॉन्सेप्ट ये है ना, जब आप प्रैक्टिस कर लो ना तो ओरल थर्टी सिक्स है ना, प्रैक्टिस करके सर टेन आएगा, क्योंकि ये आपको याद रखना है फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करते हैं किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए। अगर इसका उल्टा आ जाए, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में चेंज करना है तो आप इसे उल्टा कर देना, एटीन अपॉन फाइव कर देना, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा आपका। सो आपने स्पीड इक्वल में डिस्टेंस अपॉन टाइम, चाल इक्वल सॉरी दू चाल इक्वल में दूरी बट्टे समय का फॉर्मूला लगा लिया और मैंने टाइम फाइंड कर लिया सिक्सटी सेकेंड। कॉन्सेप्ट क्लियर। कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक, कुछ और इनसे रिलेटेड एक आध क्वेश्चन और डिस्कस करते हैं, फिर भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। सो देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री अब। सो आइए गाइस, डिफरेंट कंडीशंस के डिफरेंट क्वेश्चन जो मैंने कलेक्ट किए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, लेकिन आपके फोकस की और कंसंट्रेशन मीन्स आपके फोकस की और अटेंशन की बहुत ज़्यादा नीड है यहाँ पर सभी क्वेश्चंस का। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहले थर्ड, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बार बार बोलो क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, फोकस करना है, कंसंट्रेशन बनाना है, क्या किस तरीके से क्वेश्चन होना है। पहला क्वेश्चन क्या है, बहुत अच्छे से सुनिएगा। एक ट्रेन 600 मीटर लंबी है, ट्रेन की लेंथ कितनी है, 600 मीटर लंबी है। The length of the train is sixty six hundred metre. कितने की स्पीड से चल रही है, 36 किलोमीटर पर आवर। स्पीड कितनी है, 36 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अभी हमने फॉर्मूला पढ़ा है, स्पीड इक्वल में डिस्टेंस अपॉन टाइम, एक ही फॉर्मूला जो बार बार रिवाइज होगा। टाइम इक्वल में क्या हो जाएगा, टाइम इक्वल में डिस्टेंस अपॉन स्पीड, कोई दिक्कत तो नहीं है। पॉइंट्स यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ मैं आपके। स्पीड कितनी है जो रफ है मेरे, 36 kilometre per hour. Kilometre per hour को मीटर पर सेकंड में चेंज करना है, यस चेंज करना है क्योंकि ये मीटर में है तो सर चेंज करना पड़ेगा। तो मैंने बताया था फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई, फाइव अपॉन एटीन से एटीन टू जा थर्टी सिक्स, फाइव टू जा ten, ten metre per second speed आ गई सर। ठीक है, ये तो बेसिक है सब, रफली जो आपको करना ही है। कितनी देर लगेगी मैं आपको दोबारा बता दूं, एक ट्रेन 600 मीटर लंबी है, 36 किलोमीटर की चाल से चल रही है, 400 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितनी देर में पार करेगी। मैंने बताया ट्रेन की लेंथ भी दे दी और प्लेटफॉर्म की भी दे दी, दोनों की ऐसे केस में दे दे, ये ध्यान रखना है आपको। सुरंग की और ट्रेन की अभी पीछे आया था, दोनों को ऐड कर लेना है। क्या कर लेना है, ऐड कर लेना है। 600 और 400 कितना होगा, 100। टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, टाइम इक्वल में डिस्टेंस, डिस्टेंस कितनी होगी 600 और 400, थाउजेंड सॉरी, अपॉन में समय, स्पीड कितनी है 10, एक जीरो से एक जीरो कट गया, 100 आंसर, 100 सेकेंड में पार कर लेगी, एक मिनट चालीस सेकेंड में इतने लंबे प्लेटफॉर्म को इतनी लंबी ट्रेन क्रॉस कर लेगी। इजी कॉन्सेप्ट है, दोबारा सुन सकते हैं आप आराम से। मैंने ये नोट नंबर बताया था अभी, थर्ड नोट क्या बताया, सेकंड नोट क्या बताया था कि कभी भी ट्रेन की लेंथ दे दे और किसी पुल की, प्लेटफॉर्म की, सुरंग की, पटरी की, किसी की भी लेंथ दे दे तो दो उस केस में दोनों को ऐड करेंगे। तो मैंने चार छः सौ और चार सौ ऐड करा, हज़ार आया, थाउजेंड जिसे बोलते हैं। स्पीड मेरे पास टेन आई, मीटर में कन्वर्ट क्यों करी, क्योंकि ये मीटर में थे, मैंने आपको बता दिया ऑलरेडी, दोनों एक ही सिस्टम में फॉलो करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, ये भी बहुत ईजी है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। क्वेश्चन सुनिएगा। छः सौ एक मीटर लंबी ट्रेन, फिर ट्रेन की लेंथ दे दी, एक सौ अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रहे, चल रही है। ट्रेन की स्पीड, ट्रेन की स्पीड है। विपरीत दिशा, अपोजिट डायरेक्शन आ गई, ध्यान रखना है कॉन्सेप्ट में। व्यक्ति 8 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से आ रहा है। जब भी एक ट्रेन या दूसरी ट्रेन अपोजिट आएगी या व्यक्ति या कोई भी चीज़ अपोजिट आता है, तो मैंने आपको बताया था जिसकी दिशा विपरीत होगी तो स्पीड ऐड होगी। 58 और 8 कितना होता है? 66। कितना आता है? 66। किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए फाइव अपॉन एटीन बताया था अभी, फाइव अपॉन एटीन। क्यों चेंज कर रहे हैं? क्योंकि ये किलोमीटर में और ये मीटर में चेंज करना पड़ेगा। 2 से डिविजिबल है, टू नाइन जा थर्टी थ्री, थ्री से डिविजिबल है, थ्री थ्री जा इलेवन, इलेवन फाइव जा fifty five upon three metre per second. ठीक है, ये मेरे पास क्या आया? स्पीड आई। पहले मैंने निकाल लिया, दोनों अपोजिट चल रहे थे, एक व्यक्ति और एक ट्रेन भाग रहे हैं, ठीक है, भाग रहा है व्यक्ति, तो वे एक दूसरे को कितनी देर में पार करेंगे। ये ट्रेन आ रही है, ये एक अपोजिट, अपोजिट डायरेक्शन में पीपल आ रहा है, दोनों एक दूसरे को कितनी देर में क्रॉस कर लेंगे। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? डिस्टेंस अपॉन टाइम। कितनी देर में, टाइम पूछ रहा है तो टाइम का formula distance upon speed. Time equal में डिस्टेंस, डिस्टेंस कितनी? 165 मीटर, ठीक है, अपॉन स्पीड, स्पीड कितनी है? पचपन अपॉन थ्री, फिफ्टी फाइव, थ्री यहाँ जाएगा, फिफ्टी फाइव थ्री जाता है, थ्री थ्री जा नाइन, नौ सेकंड में एक दूसरे को क्रॉस कर लेंगे। इजी कॉन्सेप्ट था ये सब, तो बेसिक है। क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे, जो कि वो भी बहुत ज़्यादा इजी है। कॉन्सेप्ट को सिर्फ हमें कैच करना होता है कि कॉन्सेप्ट में है क्या। एक ट्रेन 400 मीटर लंबी है, मीटर दे दिया, फिर सर चेंज होगा, ध्यान रखना है। अपनी दिशा में भाग रही है, भाग रहे एक लड़के को जिसकी चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा। एक ट्रेन है, ट्रेन की स्पीड नहीं गिवन है, मैं एक्स मान लेता हूँ। ट्रेन की दिशा में जिधर ट्रेन चल रही है उधर एक लड़का भाग रहा है, दोनों एक साथ भाग रहे हैं, सेम सेम डायरेक्शन है, क्या होगा? सेम डायरेक्शन में माइनस होगा। लेकिन यहाँ पर लड़के की स्पीड दी है, लड़के की स्पीड कितनी दी है? 5 किलोमीटर प्रति घंटा। तो दोनों की स्पीड मैंने माइनस कर ली। क्यों करते हैं माइनस? दोनों सेम दिशा में भाग रहे हैं। 40 सेकंड में पार कर लेती है, ठीक है। अब मेरे पास स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? स्पीड इक्वल में डिस्टेंस, डिस्टेंस कितनी है? 400 metre, distance upon time, time कितना है? 40 सेकंड। स्पीड कितनी थी मेरे पास? एक्स माइनस फाइव। क्यों करी माइनस? दोनों सेम डायरेक्शन में थे। 0 से 0, 4 वन जा 10 आया, लेकिन ये मीटर पर सेकंड में आया, मीटर पर सेकंड। ये किसमें था? 5 किलोमीटर पर आवर में। तो मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करने के लिए इसका उल्टा, यहाँ पर किलोमीटर आ गया था लेकिन यहाँ मीटर आ गया, तो इसका उल्टा कर देंगे एटीन अपॉन फाइव। किससे मल्टीप्लाई करते हैं? Eighteen upon five, five to जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, माइनस का फाइव इधर आकर प्लस का फोर्टी वन क्या फाइंड करना था? स्पीड मीटर पर सेकेंड, कन्वर्ट कर लिया किलोमीटर पर आवर में, तो इकतालीस घंटे किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ट्रेन चलती रहेगी, जो कि कितनी देर में, 40 सेकंड में इतने मीटर लंबे खंभे को पार कर देगी। और बॉयज जो है उसकी अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है, नहीं उसके साथ ही डायरेक्शन में आ रहा है 5 किलोमीटर में। कॉन्सेप्ट दोबारा क्लियर सुन सकते हैं, दोबारा क्लियर नहीं हुआ हो। एक ट्रेन 400 मीटर लंबी है, ट्रेन की लंबाई दी है, अपनी दिशा में भाग रहे एक लड़के को जिसकी चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा है, ट्रेन के साथ साथ ही चल रहा है वो भी, पार करने में 40 सेकंड का समय लेती है उस बॉयज को, ठीक है। ट्रेन की स्पीड निकालनी है, दोनों एक साथ भाग रहे हैं तो स्पीड माइनस होगी, ये वाला कॉन्सेप्ट क्लियर, ये ध्यान रखना, ये वाली 5 जो है किलोमीटर पर आवर में है, ठीक है। स्पीड का formula distance upon time, distance कितनी है 400 मीटर, टाइम कितना है 40 सेकंड, सॉल्व कर लिया 10 मीटर पर सेकंड आया, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में चेंज कर लिया 36 आया, माइनस का 5 इधर आ गए, प्लस का 41। सेम क्वेश्चन ये, ये भी सॉल्व करते हैं। एक ट्रेन 120 मीटर लंबी है, ट्रेन की क्या दे दी हमें, लेंथ दे दी, डिस्टेंस दे दी, इतने लंबे प्लेटफॉर्म को 10 सेकंड में पार करती है। एक ट्रेन 120 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, यानी कि प्लेटफॉर्म की लेंथ गिवन है कितनी, 120 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, 10 सेकंड में क्रॉस कर देती है, ठीक है। तथा एक खंबे को 4 सेकंड में, अच्छा वहां पर एक खंबा भी उसे कितने कितने सेकंड में, 4 सेकंड में क्रॉस कर देती है। रेल की चाल निकालनी है, स्पीड ऑफ ट्रेन निकालनी है, स्पीड इक्वल में डिस्टेंस कितनी है 120 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, टाइम कितना है 10 सेकंड और 4 सेकंड, दोनों एक ही डायरेक्शन में पड़ने वाले हैं, एक ही डायरेक्शन में क्या करते हैं माइनस करते हैं, 10 में से 4 माइनस कर लेंगे 6 आएगा, 6 दूनी 12, 20 मीटर पर सेकंड में उससे क्रॉस कर लेगी। स्पीड की चाल है 20 मीटर पर सेकंड, ये मीटर में था वो सेकंड में था इसलिए मीटर पर सेकंड आया। सारे क्वेश्चन क्लियर है, नहीं भी क्लियर है कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दें, वीडियो को पॉज कर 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 एक एक क्वेश्चन दो दो बार देखें, अच्छे से समझें, नोट्स बनाए, प्रैक्टिस करें, तब क्लियर हो जाएगा। नहीं भी क्लियर हो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देंगे, जिससे कि मैं इस चैप्टर का जब रिवाइज करूंगा तो आपके डाउट्स को अच्छे से क्लियर कर लेंगे। तो आइए इससे रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 क्या है वो। सो आइए दोस्तों एक और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। मैंने बताया था कि कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी डिस्कस करने हैं सैंपल पेपर से रिलेटेड। तो क्वेश्चन नंबर 7, 8, 9, 10 चारों क्वेश्चन वही होने वाले हैं, नोट्स से भी रिलेटेड है, सैंपल पेपर से भी। मैंने बताया था उन्हीं नोट्स के बेस पे क्वेश्चन आते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 7 रीड करते हैं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है आपको अच्छे से समझना है। इसके ना 3-4 टाइप के क्वेश्चन थे, लेकिन आप ये क्वेश्चन अच्छे से समझ जाएंगे तो बाकी अदर टाइप्स भी आप अच्छे से प्ले कर लेंगे, अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। सो क्वेश्चन क्या है बहुत अच्छे से सुनना है आपको। दो प्लेस हैं, स्थान है ए और बी। मान लेते हैं एक स्पेस कोई ए है यहाँ पर, ये कोई प्लेस बी है मेरे पास, ठीक है। के बीच के डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस क्या है इनके मिड की, 330। कॉन्सेप्ट को जितना अच्छे समझोगे उतना आपका फायदा है। किलोमीटर, इतने किलोमीटर के बीच की डिस्टेंस है, ठीक है। ए से एक ट्रेन 8 बजे, ए से 8 बजे एक ट्रेन चलती है, ठीक है, जिसकी स्पीड क्या है 60 किलोमीटर प्रति घंटा, 60 किलोमीटर प्रति घंटा। कॉन्सेप्ट को ड्रॉ करते जाएं और अच्छे से समझते जाएं। चाल से शुरू होती है, ठीक है। एक ट्रेन बी है जो इसकी विपरीत दिशा में आ रही है, वो 9 बजे चलती है। कितने बजे चलती है? 9 बजे। कितने की स्पीड से?
पिछहत्तर, सेवेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चलती है, ठीक है, चाल से शुरू हुई, ठीक है। वे एक दूसरे को कितनी देर बाद मिलेंगी? काफ़ी बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन, ध्यान रखिएगा इस टाइप का। अब कॉन्सेप्ट को अच्छे से करते हैं। पहले मैं ये देखता हूँ ये आठ बजे चली, ये नौ बजे चली, दोनों ही टाइम को बैलेंस कर लेता हूँ, यानी कि आठ बजे वाली को भी नौ के बराबर ले आता हूँ। तो एक साठ किलोमीटर प्रति घंटा, एक घंटे में कितना चल रही है? साठ किलोमीटर, मतलब नौ बजे जब आठ से नौ बज जाएंगे तो ये साठ किलोमीटर चल चुकी होगी। तीन सौ तीस में से कितना साठ किलोमीटर चल चुकी है, दो सौ सत्तर किलोमीटर बचा होगा। यस और नो? यस सर, आठ बजे चली थी वो, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, साठ किलोमीटर चल रही है एक घंटे में, तो नौ बजे तक वो साठ किलोमीटर चल चुकी होगी, दो सौ सत्तर बचेगी, दोनों के बीच की डिस्टेंस। क्लियर? अब इसकी स्पीड क्या है साठ और इसकी कितनी है पिछहत्तर, दोनों कैसे है? विपरीत दिशा में, तो स्पीड क्या होगी? विपरीत दिशा में क्या बताया था? ऐड होती है, बताया था, नोट्स याद है। तो कितना आया? One thirty five kilometre per hour speed ये रही, ठीक है। डिस्टेंस कितनी है? दो सौ सत्तर, टाइम इक्वल में स्पीड अपॉन डिस्टेंस, स्पीड कितनी है टाइम इक्वल में क्या बताया था? डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितनी है? डिस्टेंस है हमारे पास दो सौ सत्तर किलोमीटर चले वो, दो सौ सत्तर किलोमीटर। स्पीड कितनी? एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस दूनी दो सौ सत्तर। दो घंटे बाद दोनों एक दूसरे को मिल लेंगी। ये आठ बजे से नौ बजे आई, नौ के बाद दो घंटे मतलब ग्यारह बजे, इलेवन ओ क्लॉक पर दोनों ट्रेन एक दूसरे को मिलेंगी। कॉन्सेप्ट कितना इजी है, हो गया। वह कितनी देर बाद मिलेंगी पता लगा, ये तो ये ए ट्रेन मिलेगी तीन घंटे बाद, क्योंकि एक घंटे तो पहले चल रही थी, दो घंटे बाद अब, यानी कि ए तो मिलेगी तीन घंटे बाद और बी मिलेगी दो घंटे बाद। अगर ये पूछे कि तीन सौ साठ में से, मैं क्वेश्चन इसमें और ऐड कर देता हूँ एक टाइप जो कि इंपॉर्टेंट है, तीन सौ तीस किलोमीटर डिस्टेंस में से ए ने कितनी कवर करी और बी ने कितनी कवर करी, तो आपको पता है ए ने टाइम कितना लिया, अभी मैंने बताया आठ बजे चला, नौ बजे तक एक घंटा, नौ से ग्यारह बजे जब ये मिले तो दो घंटे जब हो चुके थे, दो और एक तीन, तो ए ने तो लिए तीन घंटे और बी ने लिए दो घंटे। सो स्पीड डिस्टेंस निकालना है, स्पीड इंटू टाइम, इसकी स्पीड साठ थी, टाइम लिया तीन, छः तीन अट्ठारह, एक सौ अस्सी किलोमीटर तो चला ए। बी की भी निकालनी है, क्या होता है डिस्टेंस इक्वल में स्पीड मल्टीप्लाई टाइम, स्पीड कितनी थी पिछहत्तर थी बी की, टाइम लिया दो घंटे, डेढ़ सौ किलोमीटर कौन चला बी चला, एक सौ अस्सी चला ए, डेढ़ सौ चला बी, दोनों को ऐड करके देख लो तीन सौ तीस किलोमीटर की टोटल डिस्टेंस आ रही है। कॉन्सेप्ट समझ में आया? काफ़ी बार रिपीट होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से लिख लीजिएगा, डायग्राम से ही क्लियर हो गया था। कॉन्सेप्ट यही था, कितनी देर बाद मिलेंगी, तीन घंटे बाद और दो घंटे बाद, मीन्स ग्यारह बजे मिलेंगे, eleven o'clock. Question number eight देखते हैं, ये भी ईजी है, समझना है बस खाली आपको। एक सौ आठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक ट्रेन दो सौ चालीस मीटर लंबी लंबे एक प्लेटफॉर्म को, यानी कि एक ट्रेन है ठीक है। अच्छा, ट्रेन की लेंथ दी है, वो ट्रेन की लेंथ कितनी है? 240, ठीक है। स्पीड क्या है? स्पीड देख लीजिएगा क्या है मेरे पास, 108 किलोमीटर प्रति घंटा, ये लिखी है मीटर में। मैंने बताया था जब भी आपको दिख जाए सबसे पहले इसे ही चेंज कर लो, किलोमीटर प्रति घंटा को किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए फाइव अपॉन एटीन बताया था अभी, यस। अट्ठारह छिक एक सौ आठ, छः पंजे तीस मीटर पर सेकंड। स्पीड कितनी आ गई? ये मैंने रफ पे साइड में लिख ली, मुझे जरूरत पड़ेगी तो यूज़ कर लेंगे, 30 मीटर पर सेकंड। क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या है। एक ट्रेन 240 मीटर लंबी है, एक प्लेटफॉर्म को, प्लेटफॉर्म की लेंथ नहीं दी, 20 सेकंड में पार कर देती है। क्वेश्चन में यहीं पर रुक जाता हूँ, मैंने आपको अभी बताया था कभी भी ट्रेन की लेंथ दे दे और प्लेटफॉर्म की लेंथ दे दे, दोनों को ऐड कर लेंगे, मेरे पास टोटल डिस्टेंस आ जाएगी। अभी बताया था प्लेटफॉर्म की, खंबे की, पुल की, सुरंग की, सभी की बताई थी, दोनों की ट्रेन की और उसकी ऐड कर लेंगे, ये क्या होगी मेरे पास डिस्टेंस होगी। डिस्टेंस का फॉर्मूला अभी हमने बताया आपको, स्पीड इक्वल में डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो सिर्फ डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Speed into time. स्पीड कितनी है? 30, टाइम कितना है मेरे पास? 20 सेकंड में, यस और नो? यस। कितना आ जाएगा? तीन दूनी छः, ये 240 इधर आकर माइनस का, सो कितना आ जाएगा? 360 मेरे पास देख लो, प्लेटफॉर्म की लेंथ आ गई, इतना मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, क्लियर। लेकिन उन्होंने प्लेटफॉर्म नहीं पूछा, सिर्फ प्लेटफॉर्म पूछेगा तो इतना क्वेश्चन करेंगे। उन्होंने बोला एक व्यक्ति उसी प्लेटफॉर्म को 360 मीटर डिस्टेंस प्लेटफॉर्म की आ गई, 5 मिनट में क्रॉस कर देता है, तो ठीक है, इसकी स्पीड निकालनी है। स्पीड इक्वल में डिस्टेंस कितनी, 360 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, 5 मिनट में क्रॉस कर देता है। स्पीड इक्वल में डिस्टेंस अपॉन टाइम, 5 मिनट को सेकंड में चेंज करने के लिए 60 से मल्टीप्लाई, सिक्सटी सिक्स जा six upon five metre per second में, मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये चल रहा है। कॉन्सेप्ट के लिए ज़्यादा हार्ड तो नहीं है, इजी कॉन्सेप्ट था। ये वाला कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक ट्रेन की और एक प्लेटफॉर्म की या फिर किसी भी ब्रिज की, सुरंग की, किसी की भी लेंथ दे दे तो दोनों को ऐड कर लेंगे, टोटल डिस्टेंस आती है। डिस्टेंस इक्वल में स्पीड मल्टीप्लाई टाइम। क्वेश्चन ध्यान रखने वाला है। अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 एंड 10 के बारे में, जो कि वो भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे हैं हमारे लिए। तो देखते हैं पहले क्वेश्चन नंबर 9। सो गाइस अब डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 9 और 10। मैं आपको बता दूं 9 और 10 के बारे में, दोनों ही क्वेश्चन डिफरेंट ट्रिक से होने वाले हैं, इसलिए इन क्वेश्चन को मैंने चूज किया क्योंकि थोड़े डिफरेंट टाइप के हैं। ऐसे अगर मैं टाइप्स कराने लगूँ तो बहुत सारे टाइप्स हैं, लेकिन अभी मैंने 10 क्वेश्चन यहाँ चूज किए। अपने हम अपनी आने वाली वीडियोस में चैप्टर्स के रिवाइज कराएंगे, सैम्पल पेपर्स के क्वेश्चंस कराएंगे, तब मैं इसके डिफरेंट क्वेश्चंस को और क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं, थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर इस क्वेश्चन में एलिगेशन मेथड यूज होना है, जो कि हम मिक्सचर चैप्टर में पढ़ते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन के टाइम पर। एक दूसरे के विपरीत दिशा में जा रही ट्रेन एक व्यक्ति को 27 सेकंड में और 17 सेकंड में पार करती है। एक व्यक्ति को 27 सेकंड में और 17 सेकंड में पार करती है, दो ट्रेनें एक दूसरे को 23 सेकंड में पार करती है। एक दूसरे के टाइम कितना लेती है पार करने में? 23। तो इनकी गति का अनुपात क्या है? एलिगेशन लगाइएगा, इजीली आपके पास आंसर आ जाएगा।
सत्ताईस में से तेईस माइनस करेंगे चार, सत्रह में से तेईस माइनस करेंगे छः, तीन दूनी छः, दो दूनी चार। इनकी गतियों का अनुपात क्या आ गया, three ratio two. Easy concept है, क्वेश्चन को याद रखना पड़ेगा, ये कंडीशन आने पर ये मुझे अप्लाई करना है, ये ध्यान रखना, तभी आपको क्वेश्चन सॉफ्ट ट्रिक से हो पाएगा, वरना क्वेश्चन लेंथी हो जाएगा और छूटने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। Question number ten last discuss करते हैं। एक ट्रेन साठ नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की चाल, यहाँ पर सेकंड है, यहाँ पर नब्बे है। पहले मैं कॉन्सेप्ट को ये चीज़ें पहले से ही सॉल्व कर लूँ। स्पीड क्या है पहले की, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करते हैं, अट्ठारह पंजे नब्बे, पाँच पंजे पच्चीस मीटर पर सेकंड। पहला पॉइंट क्लियर, ठीक है। एक और यहाँ पर स्पीड गिवन है पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। जब ये नाइन्टी है तो ये पच्चीस है, वो पैंतालीस है, नब्बे का आधी है तो दूसरी स्पीड भी आधी हो जाएगी, पच्चीस अपॉइंट टू आएगी, निकाल कर देख लीजिएगा। ये मैंने इसलिए चेंज कर ली ताकि मुझे नीड पड़ेगी क्वेश्चन को आगे करते टाइम। ये रफ काम था पहले मेरा। एक ट्रेन नब्बे की स्पीड से चलकर एक पुल को साठ सेकंड में पार करती है। मैंने बताया था दोनों का सम हो जाता है, कोई बात नहीं, अभी हम सम निकाल लेंगे। तो कितने साठ सेकंड में पार करती है, क्या होता है डिस्टेंस इक्वल में स्पीड मल्टीप्लाई टाइम। स्पीड कितनी है ट्रेन की, किलोमीटर है, चेंज कर ली थी, कितनी आई थी पच्चीस, कितना टाइम लिया छत्तीस सेकंड लिए पार करने में। डिस्टेंस निकल कर आ गई नौ सौ मीटर। कितनी डिस्टेंस कवर टोटल पुल की और ट्रेन की दोनों की मिलाकर नौ सौ नाइन हंड्रेड मीटर है, ठीक है। एक पुल को दूसरी ट्रेन पहली ट्रेन से साठ मीटर छोटी है, ये तो पहली ट्रेन आ गई थी मेरे पास, कितनी थी नौ सौ मीटर। लेकिन दूसरी की अगर बात करूँ, सेकंड ट्रेन की, सेकंड ट्रेन कितनी है मेरे पास, उसकी डिस्टेंस कितनी है आठ सौ मीटर, कितनी आठ सौ मीटर है, ठीक है। पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से कितनी देर में पार करेगी, ठीक है। टाइम इक्वल में क्या होता है, मैं आपको दोबारा बताऊं, स्पीड इक्वल में डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टाइम इक्वल में distance upon speed. So distance मेरे पास कितनी है छोटी ट्रेन की आठ सौ, स्पीड जो कि मैंने निकाल ली किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर ही लिया था, कितनी आई थी पच्चीस बटे दो, तो दो ऊपर आ जाएगा। सॉल्व करते हैं इजी इजी कॉन्सेप्ट से, पच्चीस से काट लें, पच्चीस तिया पिछहत्तर, कितना बचेगा पाँच, पच्चीस दूनी पचास, बत्तीस दूनी चौंसठ, चौंसठ सेकंड में, सिक्सटी फोर सेकंड में दूसरी ट्रेन पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलकर आठ सौ मीटर लंबी पुल और ट्रेन क्रॉस कर लेगी सिक्सटी फोर सेकंड में। होप सो सारे ही कॉन्सेप्ट अच्छे से आपको क्लियर हो गए होंगे, नहीं भी क्लियर हुए मैं आपको दोबारा बता दूं, वीडियो को पॉज कर कर एक एक कॉन्सेप्ट को अच्छे से सुने, सर ने क्या बोला है, ऐसे नोट डाउन करें, नोट्स बनाएं, प्रिपेयर कर लें चैप्टर्स को। अगर आपके पास कोई भी एक्स्ट्रा बुक या सैम्पल पेपर उसी के बेस पे जो क्वेश्चन है उन्हें ट्राई कीजिएगा। कोई भी एक्स्ट्रा बुक है तो उसके एग्जाम्पल्स अच्छे से ट्राई करना, सॉल्व करने की कोशिश करेगा। फिर भी नहीं होते आप अपने रिवीजन में आपके क्वेश्चंस के आपके डाउट्स को क्लियर कर लेंगे, आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना। वीडियो आपको थोड़े से भी पसंद आई हो तो अपना ऑनरेबल कमेंट कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक करें, और साथ ही साथ हमारे बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि आने वाले सभी चैप्टर्स के नोट्स आपके पास टाइम टू टाइम पहुंच सके। थैंक्स।